आज हम लोग exercise 1.1 के सबसे लास्ट क्वेश्चन पाँचवें नंबर क्वेश्चन को देखने जा रहे हैं। यह क्वेश्चन है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन जो होता है वो 9m या 9m प्लस वन या 9m प्लस आठ के रूप का होता है। इसे दर्शा देना है। तो इसे कैसे दर्शाएंगे हम आज की वीडियो में यह देखेंगे। इसके पहले वाला क्वेश्चन फोर जो था वो भी सेम ऐसे ही था, जैसे मैंने उसको सिद्ध किया था वैसे इसे भी हम लोग प्रूफ कर सकते हैं। इसे भी मान लेंगे कि कोई धनात्मक पूर्णांक ए है, इसलिए, और मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं, ए जो है ए मैं अपनी सुविधा के अनुसार ए मान रहा हूं, आप चाहे तो एक जगह पर अन्य किसी भी वेरिएबल को मान सकते हैं। यहाँ पे कोई धनात्मक पूर्णांक हमने ए माना, इसलिए यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या होता है, इस ए के बराबर हो जाएगा बी क्यू प्लस आर इस फॉर्म में होता है, जहां पे आर का मान जो होता है वह जीरो से बी के बीच में होता है। तो प्रश्न में यहाँ पे दिया हुआ है कि इस रूप में होगा, तो यहाँ से हमें क्या पता चल जाता है कि यह जो होता है, जैसे कोई धनात्मक पूर्णांक ए है, ए को हम इस रूप में लिख सकते हैं। इसका अर्थ होगा यह कि इसको समझने के लिए यहाँ पे देख लीजिए कि अगर मान लीजिए ए कोई धनात्मक पूर्णांक है और उससे अगर इस रूप में लिखा जाए तो नाइन, नाइन जो होता है वो उसको ऐसे रूप में लिखा जा सकता है, ए जो हो गया भाज्य हो गया, नाइन जो है भाजक है और एम भागफल होगा और जीरो जो है शेषफल होगा। तो इस प्रकार ए, ए बराबर क्या हो जाएगा, नाइन एम प्लस जीरो, तो नाइन एम हो जाता है, जो इस फॉर्म को दिखाता है। तो यहाँ से यह समझ में आ जाता है कि नाइन जो है वह बी का काम करेगा और ए जो है वह भाज्य का काम करेगा और एम जो है वो भागफल का काम करेगा या और जीरो जो है वो रिमाइंडर है, शेषफल का काम करेगा। तो इस प्रकार बी बराबर नाइन हो गया और आर का मान जो होगा, एक सर्वमान्य मान जो होता है, अगर बी नाइन है तो इससे कम वाला सारे क्या हो जा हो सकते हैं, शेषफल हो सकते हैं। तो zero one two three four five six seven eight जो होते हैं वे हमारा रिमाइंडर हो जाता है। और इसे जांच करना होगा तो हम क्या करेंगे, केस वन लेंगे और यहाँ पे आर बराबर जीरो लेंगे और यहाँ पे हम ए बराबर नाइन क्यू प्लस जीरो जो है यहाँ पर आर का मान जीरो लेंगे और ये बराबर नाइन क्यू हो जाता है। इसके बाद हम दोनों तरफ घन करेंगे, क्योंकि प्रश्न में कहा गया है कि दर्शा दीजिए कि धनात्मक पूर्णांक का घन जो होता है वो nine M nine M plus one या नाइन एम प्लस आठ के रूप का होता है। तो घन करने पर हमें ए का क्यूब करते हैं, इधर भी घन करेंगे तो हो जाएगा नौ गुना इक्यासी क्यूब, इसको करेंगे तो सात सौ उनतीस क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ पे नौ कॉमन ले लेंगे तो इक्यासी बच जाएगा, इस इक्यासी क्यूब का क्यूब जो होगा वो एक एम मान लेंगे जो एक पूर्णांक को दर्शाएगा। तो इस प्रकार ए क्यूब जो होता है वो नाइन एम के बराबर हो जाता है और यह इस मान को संपुष्ट करता है, प्रदर्शित करता है। अब हम एक दूसरी स्थिति को लेते हैं, केस टू लेते हैं और वहाँ पे आर का मान जीरो के स्थान पर वन लेते हैं और वन लेते हैं। उसके बाद फिर हम जो हमने पूर्णांक माना था ए, तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या हो जाएगा तो नाइन क्यू प्लस वन हो जाएगा, क्योंकि रिमाइंडर यहाँ पर वन है, वहाँ पे जीरो था। तो अब इसको घन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का होगा, ए का क्यूब घन कर लेंगे तो ए क्यूब हो जाएगा और इसको करेंगे तो यह ए प्लस बी के फॉर्म पे टूटेगा। और ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया है, आप इसके आधार पर बना सकते हैं। इसको ए मान लेंगे नाइन क्यूब को और वन को बी मान लेंगे और इस फॉर्मूला के आधार पर बैठा देंगे। जैसे A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square जो होता है वह ए प्लस बी का होल क्यूब होता है। तो चलिए इसको बनाते हैं, A cube equal to A cube की जगह पर नाइन क्यूब का क्यूब करेंगे तो सात सौ उनतीस क्यूब हो जाएगा, प्लस बी का क्यूब करेंगे तो वन का क्यूब हो जाएगा, plus three A square B करेंगे तो थ्री की जगह पर थ्री हो गया, ए की जगह पर नाइन क्यूब हो गया, नाइन क्यूब स्क्वायर हो जाएगा तो इक्यासी क्यूब स्क्वायर हो जाएगा और बी जो होगा वन होगा, गुना में वन हो जाएगा। उसके बाद थ्री ए बी स्क्वायर होगा तो थ्री की जगह पर थ्री गुना ए तो नाइन क्यूब रख देंगे ए की जगह पर और बी स्क्वायर तो वन का स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो गुना करके सात सौ उनतीस क्यूब हुआ, यहाँ पे दो सौ तीन में और इक्यासी से गुना करेंगे तो यहाँ पे दो सौ तैंतालीस क्यूब स्क्वायर और यहाँ पे नौ तिरका सत्ताईस क्यूब हो जाएगा और प्लस वन बच जाएगा। अब क्या करेंगे हम यहाँ से यहाँ तक में हमें नौ कॉमन निकाल लेना है, क्योंकि हमें यहाँ पे नौ जो है वो भाजक लेना है और इसे सिद्ध करना है इस फॉर्म में। इसीलिए नौ को जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पे हम क्या देख पाते हैं, नौ कॉमन ले लिया जाता है तो यहाँ पे इक्यासी क्यूब प्लस सत्ताईस cube square plus three cube बच जाता है और प्लस वन उधर बच जाता है। अब यहाँ से यहाँ तक जो होता है हम इसे एम मान लेंगे तो यह नाइन एम प्लस वन हो जाएगा और यहाँ पे एम जो होता है हमने इसको माना है यहाँ से लेकर यहाँ तक, अर्थात इक्यासी क्यू क्यू प्लस सत्ताईस cube square plus three cube जो एक पूर्णांक है। तो इस प्रकार इसका घन जो होगा, उस धनात्मक पूर्णांक का घन जो होगा वो नाइन एम प्लस वन आ जाएगा और यह भी हमारे प्रश्न को संदर्भित करता है और प्रूफ करता है। इस प्रकार अब हम लोग केस थ्री की चर्चा करेंगे और इसमें आर बराबर जीरो ले चुके हैं, वन ले चुके हैं, अब टू लेंगे और यह देखेंगे कि क्या इसमें से किसी भी फॉर्म में आता है या नहीं आता है। तो केस थ्री लेते हैं और आर का मान टू लेते हैं और ए बराबर क्या हो जाएगा विभाजन प्रमेयिका से, तो नाइन क्यूब प्लस टू हो जाएगा। घन कर देंगे तो घन ए का क्यूब होगा और इधर ए प्लस बी के होल क्यूब पर तोड़ देंगे, जैसे हमने यहाँ पे तोड़ा उसी फॉर्म पे तोड़ेंगे तो कुछ इस प्रकार का आ जाएगा, ए का क्यूब प्लस बी का cube plus three A square B three A B square, इसको ए मान लेंगे, इसको बी मान लेंगे। तो इसको और सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाएगा सात सौ उनतीस का क्यूब, ये आठ हो जाएगा टू का क्यूब, और ये जो हो जाएगा ये चार सौ छियासी क्यूब स्क्वायर प्लस एक सौ आठ, एक सौ आठ क्यूब और प्लस आठ उधर छोड़ रहे हैं। यहाँ से हमें नौ कॉमन आ जाएगा, तो नौ कॉमन आने के बाद क्या होगा, तो यहाँ पे इक्यासी का क्यूब, इक्यासी क्यूब का क्यूब प्लस चौवन क्यूब का स्क्वायर प्लस बारह क्यूब हो जाएगा, प्लस आठ उधर आ रहा है। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक हम लोग एम मान लेंगे, जो एक पूर्णांक होगा, नौ का गुणांक जो होगा यहाँ से यहाँ तक एम मान लेंगे, तो हमारा इक्वेशन अब इस प्रकार का आ जाएगा, ए का क्यूब बराबर नाइन एम प्लस एट आ जाएगा।
एट आ जाएगा, जो यह हमारे इस मान को संपुष्ट करता है, प्रूफ कर देता है। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक का घन जो होता है वह या तो नाइन एम होगा या नाइन एम प्लस वन होगा या नाइन एम प्लस आठ के रूप का होता है। यही साबित करना था और हम इसे बिल्कुल आसानी से साबित कर दिए हैं। तो इस प्रकार ये आपका 1.1 जो होता है वह एक्सरसाइज पूरी तरह समाप्त होता है। आगे हम लोग अगले वीडियो में exercise 1.2 को देखेंगे।